Swara Bhaskar का क्यों छलका दर्द? काम नहीं मिलने पर क्या बोली स्वरा? क्या बयानबाजी पड़ी करियर पर भारी? अक्सर अपने बयानों के चलते सुर्खियों में रहने वाली Bollywood एक्ट्रेस Swara Bhaskar का अब दर्द छलका है। Bollywood में काम नहीं मिलने पर Swara Bhaskar अब बेहद परेशान हैं, जिसको लेकर उन्होंने कहा है कि मुझे सबसे ज़्यादा प्यारा मेरा काम है। मैंने जानबूझकर जो रिस्क लिया था उसकी मुझे बड़ी कीमत चुकानी पड़ी है। Swara Bhaskar ने आगे कहा कि जो मौके मुझे मिले हैं मैं उससे कहीं बेहतर एक्टर हूं और मैं उससे अधिक करने में सक्षम भी हूं। मेरे करियर का ट्रैक रिकॉर्ड बेहतर रहा है, लेकिन फिर भी मुझे काम नहीं मिल रहा। शायद बेबाक बयानबाजी मेरे करियर पर भारी पड़ गई है। एक न्यूज़ चैनल से बातचीत के दौरान Actress Swara Bhaskar ने कहा कि मैं 6-7 ब्लॉकबस्टर फिल्मों का हिस्सा रही हूं, वेब सीरीज में लीड थी, मुझे कभी भी खराब रिव्यू नहीं मिले। मुझे ऐसा महसूस नहीं होना चाहिए कि मुझे पर्याप्त काम नहीं मिलता, लेकिन ये साफ है कि उतना काम नहीं है मेरे पास। Swara Bhaskar ने कहा कि 8 सालों से मैं ये सब झेल रही हूँ। सत्ता के पदों पर बैठे लोग उन्हें अलग अलग नाम से बुलाते हैं और स्वरा का ये भी कहना है कि जो लोग सत्ता पर सवाल उठाते हैं उन्हें बदनाम करने की कोशिश की जाती है, उनके खिलाफ साजिश रची जाती है। और साथ ही उन्होंने कहा कि जो डर हमारे देश को जकड़े हुए है उसका सबसे अधिक असर Bollywood में भी दिखाई देता है। देश के कई बड़े मुद्दे जैसे CAA, NRC, JNU विवाद और the Kashmir file films को लेकर Actress Swara Bhaskar ने खुलकर अपनी राय रखी थी, जिस वजह से लोगों ने उनकी जमकर आलोचना भी की थी और खूब ट्रोल भी किया था। वहीं हाल ही में Swara Bhaskar ने Madhya Pradesh में कांग्रेस की Bharat Jodo Yatra में भी हिस्सा लिया था और Rahul Gandhi के साथ पदयात्रा करते भी नजर आई थी, जिसको लेकर Madhya Pradesh के गृह मंत्री Narottam Mishra का कहना था कि पदयात्रा में Swara Bhaskar के शामिल होने के बाद ही देश विरोधी नारे लगे थे और उन्होंने यहां तक कह दिया कि Swara Bhaskar की पदयात्रा में शामिल होने से देश जुड़ नहीं सकता है। विवादों का अभिनेत्री Swara Bhaskar के साथ पिछले कई सालों से गहरा नाता रहा है और समय समय पर स्वरा का बेबाक बयान उन्हीं की परेशानियों को बढ़ा जाता है। उन्हें कई बार सोशल मीडिया पर ट्रोलिंग का सामना करना पड़ता है, यहां तक कि कई बार उन्हें जान से मारने की धमकियां भी मिली हैं। वहीं Swara Bhaskar की प्रोफेशनल लाइफ की बात करें तो एक्ट्रेस ने वीरे दी वेडिंग, प्रेम रतन धन पायो जैसी ब्लॉकबस्टर फिल्मों में काम किया है, उनका हिस्सा रही हैं। Swara Bhaskar की पिछली फिल्म जहां चार यार थी, जिसमें 4 दोस्तों की कहानी थी, जिसमें उनके अलावा मेहरवेज, शिखा तलसानिया और पूजा चोपड़ा थे और उनकी आने वाली फिल्म मीमांसा एंड मिसेस फलानी है। लेकिन सालों से करियर को धीरे धीरे तबाह होते देख अब Swara Bhaskar ने भी माना है कि उनके बेबाक बयान से उनके करियर पर ही बड़ा असर पड़ा है और उनके हाथों से तमाम फिल्में धीरे धीरे फिसलती जा रही हैं। इस खबर में फिलहाल इतना ही। बाकी खबरों के लिए आप बने रहिए वनइंडिया हिंदी के साथ।